चलो, welcome to KD study by raja, स्वागत है आपका। आज हम चर्चा करेंगे gs के प्रीवियस जो ईयर के क्वेश्चंस हैं उनके ऊपर क्या-क्या बात हुई है, कौन-कौन सा कॉन्सेप्ट आया है, उसके ऊपर हम क्या करेंगे, पूरी की पूरी चर्चा करेंगे। पूरे क्वेश्चंस के बारे में आपको कॉन्सेप्ट बताया जाएगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। आपको भी पता है पेपर नंबर 4 है। क्वेश्चन की बात की जाए तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ रहा, India first engineless speed train, train 18 was developed by the integral coach factory. Bharat की पहली इंजन रहित स्पीड ट्रेन, ट्रेन 18 खालिस्तान इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित की गई। आपको भी पता है कि पर्टिकुलर पहले जो थी ट्रेन 18 जो थी उसका नाम अलग था। ट्रेन 18 स्पीड वाली ट्रेन है, तो पूछा गया इसका निर्माण कहां हुआ है, तो बिल्कुल याद रखिएगा चेन्नई इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित किया गया। भारत की पहली इंजन रहित ट्रेन थी। किसके द्वारा निर्मित किया गया? भारत की पहली ट्रेन जो है मुरादाबाद रामपुर सेक्शन में किया गया था। मुरादाबाद रामपुर सेक्शन में इसका जो पहली बार ट्रायल था मुरादाबाद रामपुर सेक्शन में किया गया, सबसे पहली बार इसका ट्रायल। जब इसका ट्रायल ट्रेन 18 का मुरादाबाद रामपुर सेक्शन में किया गया तो दूसरे नंबर पे पूछा गया कि इसका नाम कब बदला गया। इसका नाम 26 जनवरी 2019, 26 जनवरी 2019 को इसका नाम बदलकर वंदे भारत किया गया। क्या किया गया? वंदे भारत किया गया। और जब स्टार्टिंग में ये ट्रेन चल रही थी तो इसका पर्टिकुलर निर्माण कहाँ किया जाता है? चेन्नई में। तो ट्रेन 18 जो थी पहले इसका निर्माण कहाँ? चेन्नई में होता है। फिर इसने कहा कि पर्टिकुलर जो है इसका सिनेरियो कहाँ पे चला, कौन-कौन सी चीजें इस पे रहेंगी। तो दूसरा कहा 26 जनवरी 2019 में इसका नाम बदल के क्या किया गया? वंदे भारत किया गया। तीसरी बात की जाए तो दूसरा क्वेश्चन है, India signed a 500 billion deal with which country in November 2018 locally to manufacture two stealth freight. नवंबर 2018 में भारत ने किस देश के साथ 500 बिलियन डॉलर के सौदे पर हस्ताक्षर किए जिससे स्थानीय स्तर पर दो गोपनीय युद्ध पोत हुए। यह भी डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया कि किसके लिए किया। ये पर्टिकुलर 500 बिलियन जो हुआ है भारत का गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के बीच हुआ है। भारत का गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड। और ये पर्टिकुलर कब हुआ ये यदि पूछा जाएगा तो इंडिया और रसिया के बीच में, किसके किसके बीच हुआ है ये बिल्कुल याद रखिएगा, इंडिया वर्सेस रशिया के बीच में या भारत और रूस के बीच में ये लेन देन हुआ। किसके किसके बीच में हुआ? भारत व रूस के बीच में इसका क्या हुआ, पूरा सिनेरियो हुआ। तो नवंबर 2018 में भारत में किस देश के साथ 500 बिलियन डॉलर सौदे पर हस्ताक्षर किया, जिससे स्थानीय स्तर पर दो गोपनीय युद्धपोत पर्टिकुलर भारत और रूस के बीच में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड में यह कहानी हुई थी। The Sardar Vallabh Bhai Patel National Police Academy is located. आपको पता है आईपीएस की ट्रेनिंग ही यहीं होती है, S V P N P A के पास स्थित है। सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? हैदराबाद, पुणे। जैसे आपका लाल बहादुर शास्त्री आईएएस की ट्रेनिंग के लिए है, उसी तरह सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी हैदराबाद में स्थित है। 15 सितंबर 1948 में इसकी स्थापना की गई थी माउंट आबू में, और 1974 में इसका नाम प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर किया गया। तो पर्टिकुलर कहाँ है? हैदराबाद में है। कब नाम किया गया? 1974 में इसका नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल पटेल के नाम पर किया गया। उसके पहले इसका नाम क्या था? पर्टिकुलर राष्ट्रीय पुलिस अकादमी। पहले इसका नाम था राष्ट्रीय पुलिस अकादमी, और इसका मुख्यालय कहाँ था? राजस्थान के माउंट आबू में। आपको पता होगा राजस्थान के माउंट आबू में क्या है, इसका स्थान निश्चित है, उसी के लिए ये चीजें क्या है पर्टिकुलर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नवंबर 2018 में किस भारतीय राज्य की विधानसभा भंग की गई? ये उस समय का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। उस समय का करंट अफेयर्स है कि नवंबर 2018 में भंग की गई थी। आपको पता है कि ये जम्मू और कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने राज्यसभा भंग करने का पर्टिकुलर निर्णय लिया था। उस जमाने में महाधमनी के शीर्ष पर शुरू होती है। अब आपको ये पता चलेगा फ्लो चार्ट से, आपको भी पता है हमारा जो ब्लड है पर्टिकुलर कहाँ बॉडी टू लंग्स में फ्लो होता है। इस साइड में particular right auricle right ventricle ऐसा कहानी होती है, और उसके बाद कहानी इधर लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, इस कहानी से क्या है बनता है, इधर इम्प्योर ब्लड और इधर प्योर ब्लड। तो आपसे पूछा गया किसके थ्रू होता है महाधमनी, ये भी कराया हुआ क्वेश्चन है, तो आपको पता चलेगा लेफ्ट वेंट्रिकल। क्वेश्चन है महाधमनी तो आपको भी पता है यहाँ पल्मोनरी क्या होती है, artery begins the top of, artery जो होती है लेफ्ट वेंट्रिकल से स्टार्ट होती है, आर्टरी जो है लेफ्ट वेंट्रिकल से, बिल्कुल याद रखिएगा लेफ्ट वेंट्रिकल। गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या है आपको पता है। गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या है कि galvanisation means covering steel with a thin layer of. Galvanisation का मतलब लोहे को जंग से बचाने के लिए एक सिनेरियो शुरू किया जाता है, जिसका मतलब है रासायनिक प्रक्रिया है। जब इसके ऊपर चढ़ाया जाता है तो इसमें किसकी परत चढ़ा दी जाती है, कभी क्वेश्चन पूछा जाए या आवरण क्या है, तो इसके ऊपर जो परत चढ़ती है वो किसकी चढ़ती है, जिंक या जस्ते की परत चढ़ती है, जस्ते की परत चढ़ती है। ये पूरा scenario. C60 is a molecule that consists of 60 carbon atom arranged as carbon 60 एक अणु है जिसमें खाली स्थान के रूप में व्यवस्थित 60 परमाणु होते हैं। अब इसमें स्ट्रक्चर पूछ लिया तो आपको पता होना चाहिए कि सी सिक्सटी एक अणु है जिसमें कार्बन के 60 अणु होते हैं, जिसे 12 पेंटागन 20 हेक्सागन के रूप में व्यवस्थित किया जाता है। अब है क्या इसमें कार्बन 60 में क्या होता है, कार्बन के 60 अणु हैं तो इसके 12 पंचभुज होते हैं या 20 षड्भुज होते हैं। हेक्सागन के रूप में किया जाए तो पर्टिकुलर इसमें 6 होते हैं और पेंटागन के रूप में यदि बात की जाए तो 5 होते हैं। तो ये आपका राइट आंसर केमिस्ट्री के ऑर्गेनिक के रूप में पूछ लिया। सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला जिसमें, अच्छा आपको पता है कि कोल जो होते हैं कितने प्रकार के, 4 प्रकार के होते हैं, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। इसमें सबसे टॉप क्वालिटी जो होता है एंथ्रेसाइट होता है, जिसमें कार्बन का परसेंटेज जो होता है 80 टू 95% और ये क्या करता है, लो स्मोक, धुआं कम देता है, और जब धुआं कम दे रहा है तो हाईली बर्न होता है। हाईली बर्न का मतलब ज्यादा जलता है। जब ये ज्यादा जल रहा इसलिए ये टॉप क्वालिटी में क्या होता है, काउंटेड होता है, टॉप क्वालिटी में इसे गिना जाता है। All of the following are condensing polymerisation except, खाली स्थान को छोड़कर सभी संघनन बहुलक। अब ये केमिस्ट्री का टॉपिक है बहुलक। आपको पता है कि पॉलीप्रोपाइल एक थर्मोप्लास्टिक बहुलक है, यह एक कठिन और क्रिस्टलीय है जो प्रोपेन से बनता है। तो पॉलीप्रोपिलीन ये पर्टिकुलर हार्ड पॉलीप्रोपिलीन होता है।
और इसी के बिहाफ पर क्या होता है, ये पूरी तरह से बनता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Polypropylene. Indian Institute of Technology Kanpur has set up an office blank with alumnus Sanjeev Kaushal designed as the overseas brand ambassador of the institute. देखिएगा, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर ने खाली स्थान में एक कार्यालय बनाया है जहां पूर्व छात्र संजीव खोसला को संस्थान का विदेश, ये भी उस जमाने का क्या है, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का क्वेश्चन। तो एक बार इसका जवाब दीजिएगा, जब उस जमाने का करंट है तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान का जो है विदेशों से योग्य शिक्षक चुनने के लिए बनाया गया विदेशी ब्रांड, खोसला के ब्रांड एम्बेसडर हैं और आईआईटी से अन्य छात्र के रूप में इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में बनाया गया। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। अगली जो चर्चा है particular the physical efficiency test of requirement constable civil police by Uttar Pradesh police recruitment and probationary board required male candidate to Uttar Pradesh भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा कांस्टेबल सिविल की नियुक्ति के लिए कितने मिनट में कितना दौड़ना है, ये सबको पता है क्योंकि आपके भर्ती से संबंधित प्रश्न आ गया है। तो इसमें आपको दौड़ना है 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर, अब महिलाओं को 14 मिनट में 2.4 किलोमीटर। फीमेल की बात की जाए तो 14 मिनट में 2.4 किलोमीटर, मेल की बात की जाए तो 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर। क्लियर रहेगा। और ये किसका है बेटा? फीमेल का है। Who sworn as the governor of Uttar Pradesh 2 July 2004। अब बहुत पुराना पूछा गया, वर्तमान में पूछा जाएगा तो वर्तमान में आनंदीबेन पटेल है। 2014 में कौन थे? आपके चार ऑप्शन है। ब्रजेश पाठक आजकल डिप्टी सीएम के नाम से जाने जाते हैं, तो ये आपको क्लियर हो चुका है कि पर्टिकुलर इसमें जो है राम नाईक 14 जुलाई 2014, ये बहुत पुराना क्वेश्चन वर्तमान पूछेगा तो याद रखिएगा वर्तमान है आनंदी बेन पटेल, बिल्कुल याद रखिएगा इनके बारे में। उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता? पीतल नगरी का मतलब कॉपर सिटी, रामगंगा नदी के किनारे बसी हुई है और पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है आपका बिल्कुल कॉपर शहर मुरादाबाद है। कौन सा है? Moradabad. At the battle of Bahadurpur in 1658 Shahjahan second son Shah Shuja was defeated by Shahjahan grandson. वर्ष सोलह में बहादुरपुर के युद्ध में शाहजहां के दूसरे बेटे शाह शुजा को शाहजहां के पोते ने हराया था। शाहजहां के पोते का नाम पूछा गया है, तो आपको पता है बहादुरपुर का युद्ध सोलह सौ अट्ठावन में उत्तराधिकार के लिए लड़ा गया था। ये पर्टिकुलर युद्ध जो है दारा शिकोह के लड़के सुलेमान शिकोह तथा अंबर के राजा जयसिंह के बीच लड़ा गया था। तो पर्टिकुलर इसमें किसके बीच लड़ा गया? सुलेमान शिकोह के बीच। किसके बीच लड़ा गया? सुलेमान शिकोह के बीच 1658 में युद्ध हुआ था। पर्टिकुलर कौन सा युद्ध था? बहादुरपुर। बहादुरपुर का वॉर दो लोगों के बीच लड़ा गया, इसमें सुलेमान शिकोह था। फिरोजाबाद में 200 वर्षों से अधिक समय से, आपको भी पता है कि मुरादाबाद में सबसे ज्यादा पीतल था, तो फिरोजाबाद फेमस है किसके लिए? कांच की चूड़ियों के लिए। कांच की चूड़ियों के लिए आज भी फेमस है फिरोजाबाद की कांच की चूड़ियां, बिल्कुल याद रखिएगा। फिरोजाबाद फेमस है किसके लिए? कांच की चूड़ियों के लिए, 200 वर्षों से अधिक के लिए। और इसी के नाम से इसे किस नाम से जाना जाता है? सुहाग नगरी के नाम से इसे जाना जाता है। किस नाम से? सुहाग नगरी के नाम से भी जाना जाता है। Which Kathak gharana focused on the spiritual aspects of the dance? कौन सा कथक घराना उस नृत्य शैली? कथक पता है, कथक पर्टिकुलर कहां? उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश का डांस है। लखनऊ कथक घराना नृत्य शैली पर ध्यान दिया गया और पर्टिकुलर इसमें चारों ऑप्शन दे दिया था, तो इसमें राइट आंसर लखनऊ था, लेकिन यूपी बोर्ड ने, पुलिस बोर्ड ने इस क्वेश्चन को निरस्त कर दिया क्योंकि इसमें आंसरों और क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट अलग-अलग थे। क्लियर हो चुका है। तो पीतल नगरी किसे कहा गया, बिल्कुल कमेंट करके बता दीजिएगा। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी करते रहना। आपको अगर पीतल नगरी के बारे में पूछा जाए तो पीतल नगरी कौन सी थी? मुरादाबाद। पीतल नगरी कौन सी थी? मुरादाबाद के बारे में जाना जाता है। According to Hindu legend, the divining king Rana of Ramayana epic reigned Ayodhya. Hindi पौराणिक कथाओं के अनुसार महाकाव्य रामायण में भगवान श्री राम अयोध्या के शासक थे, जो खालिस्तान की राजधानी थी। अयोध्या किसकी राजधानी थी उस समय पे? आज भी अयोध्या है और बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उस समय कौशल प्रदेश की राजधानी थी। किसकी थी? कौशल प्रदेश की राजधानी थी, बिल्कुल याद रखिएगा कौशल।
किस भारतीय ने अर्थशास्त्र में मेमोरियल पुरस्कार जीता? अर्थशास्त्री में इसमें नाम है, आपको पता होगा उन्नीस में एक अर्थशास्त्री थे, नाम था उनका अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज दिया गया था। तो पर्टिकुलर पर्सन का नाम क्या है? अमर्त्य सेन। बिल्कुल याद रखिएगा, the person name is the Amartya Sen. Amartya Sen को यह पुरस्कार दिया गया। What is the title of the autobiography written by Indian boxer MC Mary Kom? MC Mary Kom आपको पता है मुक्केबाज हैं, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक का पर्टिकुलर नाम क्या है? आपको भी पता है। इनकी unbreakable, playing to win MG Lafte की, माइकल होल्डिंग की है, नो हैप्टिंग बैक और इमरजेंस संजय मांजरेकर की है। तो पर्टिकुलर आपको मालूम चल चुका है कि प्लेइंग अनब्रेकेबल, इनकी पुस्तक का नाम कौन सा था? अनब्रेकेबल, बिल्कुल इंपॉर्टेंट बुक है इनकी, अनब्रेकेबल। इम्परफेक्ट संजय बांगर की है, संजय मांजरेकर या संजय बांगर, इसका नाम याद रखिएगा, क्लियर ना, Sanjay Manjrekar. Which film won the best popular film sixty fifth film? काफी पुराना है, पैंसठवां राष्ट्रीय जो उस समय की सबसे फेवरेट फिल्म थी, बाहुबली टू को मिला था। पैंसठवां हुआ कब था अगर आपसे पूछा जाएगा तो पर्टिकुलर जो सिक्सटी फिफ्थ था वो जो हुआ था वो 2019 में हुआ था और उसी समय का क्या किया गया क्वेश्चन आपको पूछा गया था। नोबेल प्राइज से भी क्वेश्चंस रहते हैं तो इसका नाम आप याद रखिएगा। अर्थशास्त्र 2018 का नोबेल प्राइज, तो अभी हमें 2022 और 2023 के नोबेल प्राइज पढ़ के जाने हैं। नॉन्डिहन और को दिया गया, ये दोनों कहाँ के निवासी थे? बिल्कुल आपको मालूम होना चाहिए, ये दोनों जो हैं particular United State of America के थे, संयुक्त राज्य अमेरिका के। ये भी पुराना क्वेश्चन है। इस वर्ष अगर आपके एग्जाम में आएगा तो 2022-23 के क्वेश्चंस क्या होंगे, पूछे जाएंगे। इसी के बिहाफ पर ये चीजें चलेंगी। खालिस्तान या blank is the fraudulent act of acquiring private and sensitive information such as credit card numbers, personal identification and account username and password. Khalistan निजी और संवेदनशील जानकारी है, जैसा कि क्रेडिट कार्ड नंबर, व्यक्तिगत पहचान और खाता उपयोग। ये सब किसके धोखाधड़ी करने के लिए क्या होता है, जब भी आपको कहा जाता है, आरबीआई भी कहता है कि अगर ऐसी चीजें हो रही तो फिशिंग कहा जाता है। आदि अगर चीजें आपकी रग रही हैं तो उसे फिशिंग के नाम से, ये सब आपके क्या है, एक प्रकार के साइबर क्राइम है। चित्रकूट जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? नाम से स्पष्ट है कि चित्रकूट छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर जिले में इंद्रावती के नाम से फेमस है। तो ये कहां है? छत्तीसगढ़ में, बस्तर जिले में। नदी का नाम पूछे तो इंद्रावती नदी।
वहां पे है पर्टिकुलर कौन सा? चित्रकूट जलप्रपात। लोग इसमें मध्य प्रदेश लगा सकते हैं या कि पर्टिकुलर उत्तर प्रदेश लगा सकते हैं, लेकिन आपको चीजें क्या हो चुकी हैं? क्लियर हो चुकी हैं। क्लियर रहेगा, पूरी की पूरी सिनेरियो है। वेनेजुएला देश की राजधानी खालिस्तान है, कैपिटल सिटी ऑफ वेनेजुएला। एक क्वेश्चन आपका यूपी पुलिस में कंट्री और कैपिटल से आ ही रहा है, तो जब आपको बाकी मालूम रहेंगे तब आप कर पाएंगे। तो वेनेजुएला दक्षिण अफ्रीका में एक देश है जिसकी राजधानी कराकस है। वेनेजुएला कहां का देश है? दक्षिण अफ्रीका, और इसकी राजधानी क्या है? कराकस। बिल्कुल याद रखिएगा, लेटेस्ट में बनेगा Caracas. India has the world largest reserve of which of the following radioactive metals? Bharat में किस रेडियो धातु का विश्व का, अब आपको भी पता है कि खनिजों की दृष्टि से भारत तीसरे नंबर पे है पूरे वर्ल्ड में, और इस समय जो सबसे ज्यादा पर्टिकुलर है वो बोडियम कौन सी है? थोरियम है। 1828 ईस्वी में बार्जिलियस ने इसकी खोज की थी और विश्व में मेनिंजाइटिस का सबसे बड़ा भंडार भारत में है, तो बिल्कुल याद रखिएगा इसका, इसके बारे में पर्टिकुलर ये चीजें कही गई। अगला, ऑस्ट्रेलिया का एकमात्र द्वीपीय राज्य, तो आपको पता है कैप्री, इबीजा और रोडस नहीं है। यहाँ का एक पर्टिकुलर आइलैंड स्टेट जो है तस्मानिया, ये भी आपका कहाँ का पार्ट आ गया? स्टैटिक जीके का। बिल्कुल याद रखिएगा, यह आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट पार्ट भी बनेगा। तो इसका जो राज्य है वो तस्मानिया है। बॉस स्ट्रेट अलग किया, विश्व के 26वां सबसे बड़ा द्वीप, इसकी राजधानी होबार्ट है। तस्मानिया इसकी राजधानी अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखिएगा होबार्ट, इसकी राजधानी होबार्ट बन गई। Which of the following city is not situated on the bank of the Godavari? Godavari के किनारे नासिक है बिल्कुल, क्योंकि ये उसी स्टेट में बहता है। फिर आपसे पूछा जाएगा पर्टिकुलर नांदेड़ तथा निजामाबाद शहर गोदावरी के तट पर है, लेकिन नवसारी शहर पूर्णा नदी के तट पर है। मतलब नवसारी जो है ये पूर्णा नदी के तट पर है, गोदावरी जो है महाराष्ट्र से गुजरती है। टोटल लेंथ 1415 किलोमीटर है। ओल्ड गंगा के नाम से भी जाना गया। तो नासिक, नांदेड़ और निजामाबाद स्थित है। इसका लास्ट शहर आया। मतलब जो मैं कॉन्सेप्ट कराता हूं, city, important city on the bank of river, महत्वपूर्ण शहर नदियों के किनारे, उससे आ चुका है क्वेश्चन। तो नवसारी किसके किनारे? पूर्णा के किनारे है। बाकी सब आपके किसके किनारे हैं पर्टिकुलर? इस नदी के किनारे। Who become the president of India after the tenure of Neelam Sanjiv? ये भी पॉलिटी का क्वेश्चन वन लाइनर आ गया कि डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी के बाद कौन बने, आपको भी पता है।
कि नीलम संजीव रेड्डी के बाद भारत के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह थे 1982 से सतासी तक। ये भारत के सातवें राष्ट्रपति रहे और ब्लू स्टार एवं इंदिरा गांधी की हत्या इन्हीं से गुजरना पड़ा। कब से कब तक रहे? 1982 से 1987 तक। डॉक्टर ज्ञानी जैल सिंह, इन्होंने क्या किया? ऑपरेशन ब्लू स्टार, सिखों को गुरुद्वारा में पर्टिकुलर आर्मी को एंट्री दे दी हथियार के साथ, और दूसरा इंदिरा गांधी की मृत्यु इन्हीं के शासनकाल में हुई थी। इनकी मृत्यु और डाइड इन्हीं के शासनकाल में हुई थी। Chandra name the Chandragupta son who resigned between 290। अब चंद्रगुप्त के पुत्र का नाम जिन्होंने दो सौ अट्ठानवे से दो सौ बहत्तर ईसा पूर्व से शासन किया था और संपूर्ण भारत के साम्राज्य को बढ़ाया। आपको भी पता है चंद्रगुप्त के बेटा जिसने काफी कुछ बढ़ाया वो थे बिंदुसार मौर्य, जो बिंदुसार मौर्य सम्राट के अशोक के पिता थे। आपको याद रखना है अशोक के पिता का नाम था बिंदुसार, काफी इंपॉर्टेंट। मेखला एक प्रकार का चादर है, यह किसके द्वारा पहने जाने वाला पोशाक है? तो आपको पता है कि यह असमिया पोशाक है जो बच्चों को छोड़कर सब लोग पहनते हैं। तो ये किसके द्वारा पहनने वाला, ये कहां की पोशाक है? असमिया। और असमिया पर्टिकुलर कहां का बनेगा? असम का। बिल्कुल याद रखिएगा, it is a traditional dance of the Assam. Rabindranath Tagore किस देश का राष्ट्रगान लिखा? आपको भी पता है कि आमार सोनार बांग्ला, दैट इज बांग्लादेश के रूप में। भारत में क्या लिखा? राष्ट्रगान जन गण मन, इसको भी लिखा। और आमार सोनार बांग्ला 1906 में लिखा गया। कब लिखा गया बेटा? 1906 में आमार सोनार बांग्ला बांग्ला भाषा में लिखा गया था। और रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया। किसका? साहित्य का नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया। बिल्कुल याद रखिएगा, क्वेश्चन आपको याद हो रहे होंगे। तो पीतल नगरी किसे जा गया? मुरादाबाद को, बिल्कुल याद रखिएगा। सुहाग नगरी फिरोजाबाद। वर्गीस कुरियन को खालिस्तान द्वारा राष्ट्रीय डेयरी विकास के अध्यक्ष के वर्गीस कुरियन को व्हाइट जो रेवोल्यूशन है, श्वेत क्रांति है, उसका जनक कहा जाता है, फादर ऑफ व्हाइट रेवोल्यूशन। और ये किसके द्वारा नियुक्त की गए? 1965 में राष्ट्रीय डेयरी संघ के द्वारा नियुक्त किया गया। 1965 में इनको नियुक्ति हुई थी। एंड पैंसठ में बासठ पैंसठ दोनों जगह लाल बहादुर शास्त्री का नाम आता है। वर्तमान भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं हैं? आपको भी पता है भारत संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भाग पूछ रहा है तो चार सौ पैंसठ अनुच्छेद, बारह अनुसूची और पच्चीस भाग है।
वर्तमान में पूछा गया, इनिशियल में पूछा जाएगा तो प्रारंभिक में अलग थे और वर्तमान में 25 हैं। शुरू में कितने थे पर्टिकुलर? 22 भाग थे। स्टार्टिंग की बात की जाए तो जब लागू हुआ था तब पर्टिकुलर थे, अभी 25 है। मुगल सम्राट जहांगीर ने खालिस्तान शालीमार बाग का निर्माण, शालीमार बाग कहां बनवाया है? काफी कला प्रेमी था ये। और आपको शालीमार बाग भारत के जम्मू कश्मीर में विख्यात उद्यान है जो मुगल बाग का उदाहरण है। श्रीनगर में बनवाया था पर्टिकुलर जहांगीर ने, कहां बनवाया था? श्रीनगर। और कहां स्थित है? जम्मू में। तो इसका राइट आंसर होगा कश्मीर। अलग सभा, आजकल इसे मुगल गार्डन, जो राष्ट्रपति में अभी अभी नाम बदला गया उसी के नाम से जाना गया मुगल गार्डन, शालीमार गार्डन का दूसरा नाम था, बिल्कुल याद रखिएगा। वार्षिक भारतीय शास्त्रीय संगीत सवाई गंधर्व भीम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 35 है, भारतीय शास्त्रीय संगीत उन्नीस सौ तिरपन। अब आपको पता है सवाई गंधर्व महोत्सव, ये गंधर्व महोत्सव कब से चल रहा? 1953 से। जब 1953 से ये गंधर्व महोत्सव चला तो पर्टिकुलर इसे किस नाम से जाना जाता था? चालू किया था भीमसेन ने। किसने चालू किया? भीमसेन ने। और ये उत्सव कब से आया? पुणे से। कब आया था? पुणे। आपको मालूम चल चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? आपको पता है सबसे पहला भारतीय बैंक की बात की जाए तो 1865 में खुला था हमारा कौन सा बैंक? इलाहाबाद कॉमर्शियल बैंक, या इसे जाना जाता है इलाहाबाद व्यापारिक बैंक के नाम से इसे क्या करते हैं जानते हैं, इलाहाबाद कॉमर्शियल या इलाहाबाद व्यापारिक बैंक। तो पर्टिकुलर 36 में, और इसी अगर सबसे पुराना बात की जाए तो 1709 में जो खुला था बैंक ऑफ हिंदुस्तान वो ईस्ट इंडिया द्वारा, तो इस ऑप्शन में सबसे ज्यादा ये है। वैदिक सभ्यता किस नदी के किनारे? तो 1500 बीसी से लेकर 500 बीसी के बीच में जो सभ्यता आई थी, पूरी की पूरी सभ्यता कौन सी नदी के किनारे आई? तो ये आपको क्लियर हो गया, पूरी की पूरी सरस्वती नदी के किनारे आई। जुलाई 1946 में संयुक्त राष्ट्र ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में किस अंतरराष्ट्रीय संगठन की कल्पना की गई? क्वेश्चन है कि जुलाई 1946 में संयुक्त राष्ट्र ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में किसकी चर्चा की गई? तो जुलाई 1946 में संयुक्त राष्ट्र ब्रिटेन सम्मेलन में अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसकी जो चर्चा की गई थी वो था हमारा I am F, इसे जाना जाता है इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड के नाम से आईएमएफ की पूरी की पूरी स्थापना हुई थी। तो यहाँ पर जो चर्चा हुई हमारी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा संघ की हुई। ये पूरा क्वेश्चन, इसमें आपको पता चल गया कि वे ऑफ टीचिंग के, वे ऑफ क्वेश्चंस कैसे हैं। कुछ यूपी पुलिस के आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ हायर लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, और इसी के बिहाफ पर ये पूरी चीजें क्या हैं आपके लिए चल रही हैं। काफी इंपॉर्टेंट पार्ट्स भी बनेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और एग्जाम के लिए काफी जरूरी रहेंगे। तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो आप क्या करिएगा, इसमें ध्यान रखिएगा। आपके एग्जाम के लिए पूरी चीजें क्या होंगी, काफी ज्यादा जरूरी होंगी। कौन सा बैंक बना, भीमसेन सम्मेलन कहाँ होता है, पुणे में। फिर सम्राट जहांगीर, जहांगीर के बारे में फिर हम स्टोरी भी देखेंगे क्या हुआ था। अकबर का बेटा था मुगल सम्राट सलीम, जो जहांगीर था वो काफी लोलुप था। अनारकली और जहांगीर की कहानी आपने देखी होगी, काफी विधिवत ढंग से इसमें सिनेरियो चला था और उसके पीछे का पूरा का पूरा दृष्टिकोण और पूरा सिनेरियो भी आपके लिए क्या हुआ, फिक्स हुआ। पूरे क्वेश्चन हमने देख लिए। भारत के यदि बैंकों की बात की जाए तो आपको पता चल चुका है कि भारत में जो है सबसे पुराना बैंक, अगर आपको कहा जाएगा सबसे पुराना बैंक, ओल्डेस्ट फॉर्म या सबसे पुराना पूछा जाए तो ये था बैंक ऑफ हिंदुस्तान। <clears throat> उसे जाना जाता था किस नाम से, बैंक ऑफ हिंदुस्तान के नाम से जाना गया। और इसी के सिनेरियो पे क्या हुआ था, पूरा कॉन्सेप्ट इसका चला था। पूरी चीजें इसमें इंपॉर्टेंट थे, बाकी चीजें हम नेक्स्ट क्लास में पूरा डिस्कस करेंगे। उसी के बिहाफ पर ये पूरी चीजें क्या हैं इस पे चलेंगी आपके लिए।